देश में महिलाओं के खिलाप लगतार बढ़ रही रेप की घटनाओं को लेकर एक वर्फिर आंदोलन का रूप लेता हुआ दिख रहा है। उन्नाओ कटवा रेप से आहाद दिल्ली महिला आयोग की अधख स्वाती मालिवाल राजखाट पर अनिशित कलिंग भूख हरताल पर बैठ गई है। स्वाती मालिवाल की मांग है कि रेपिष्ट को 6 महिने के अंदर में फासी होनी चाहिए। इससे पहले स्वाती मालिवाल ने रेप रोको अभ्यान को लेकर पिछले दिनों दिल्ली में जवरदस्त आंदूलन चलाया था जिसको बॉलिवूट सही देश के बाकी हिस्सों में जवरदस्त समर्थर मिला था। अपने अंशन के दौरान स्वाती मालिवाल ने लोगों से क्या अपील की। अंदूलन तारी बेहनों और भाईयों का तहे दिल से स्वादत करती हूं और आप सबको नमन करती हूं। कल ये निन्ने क्यों लिया गया। एक आठ साल की बच्ची है। कथुआ में, जम्मो में। उसकी कोई गर्पी नहीं थी। वो बहुत मासूम बच्ची थी। अपने घोड़ों को चराने के लिए गई थी। उसके पास कुछ घोड़े थे। उसको कुछ पापियों ने किड्नाप किया। ज्रग्स दिये। और फिर बरबरता से बलातकार किया आठ दिन तक। उन्होंने मेरट से अपने एक साथी को बुलाया। तुम्हें भी रेप करना है एक आठ साल की बच्ची मिल गई है हमें। तो वो साथी मेरट से आया और उसने उसका बलातकार किया। उन्होंने डेर लाख रुपे पुलिस वाले को दिये। कि तुछ चुपो जा। वो पुलिस वाला चुप हुआ तो हुआ। उसने भी लग्या का बलातकार किया। मार रहे थे उसको। गला भोट रहे थे। फिर एक लड़का आगया। नेनी अभी मेरे को भी बलातकार करना है। गला भोटे भोटे रुप गए फिर बलातकार किया। फिर अथरों से मारा। फिर गला भोटा। फिर बलातकार किया। और टुक्डे टुक्डे करके जंगल में फिकवा दे। और ये गिनौनी हरकत हम सब के पूजा स्थल में एक मंदिर में करी दे। कितनी शर्म की बात है उस लड़की की जो खून बरी चीखे हैं मुझे लगता है कि हम सब के कानों में गुंज गई है हम सब के वेहन से सवाल पूच पे है और जब ये कहानी सुनी तब मुझे लगा की बस बहुत हो गया एक तरफ कफुआ रही एक तरफ उन्नाओ की एक बेटी जिसकी बस इतनी गलती थी कि उसके साथ जो रेट हुआ उसके खिलाफ उसमें आवाज उठाई उस बेटी के पिता को इतनी बेहरहमी से माना एक पुलिस वालों ने अपनी कस्टेडी में माना अठारा चोटे पी रहमी की चोटे उसकी शरीर पे आए उसकी अंतरिया फट गई और वो आदमी मर गया क्या गलती थी उसकी सिर्फ ये कि उसने लड़ाई लड़ी एक बाहुबली विधायक से और उस बाहुबली विधायक की हद देखिये पूरी की पूरी उत्तरप्रदेश सरकार लग गई कि कैसे इस विधायक को बचाना है केंदर सरकार लग गई कि कैसे विधायक को बचाना है अरे हो क्या रहा इस देश में कत हुआ, उन्नाओ, आठ महीने की बच्ची के साथ दिल्ली देश की राजधानी में कितनी बरबरता से बलाग साथ किया गया तीन गंटे तक लड़की का अपरेशन चला अभी 17 एपरिल को दूसरा अपरेशन है मैंने उस बच्ची को अपनी गोध में लिया है वो बच्ची उसकी जो दिन की भरतने है न उसकी वो क्या मेरे दिल में क्या मेसूस कराती है मैं शब्द नहीं है मेरे पास उसकी चीथे उसकी चिनलाहट उसको छोओ तो वो डर जाती है भी कप क्या पता उसको उसके साथ क्या हो गया लेकिन फिर भी वो डर जाती है वो काप चाती है तो ये दिल्ली की देश की जितनी बच्चियां हैं क्या ये ऐसी लुपती है दिल्ली बहिला आए हो क्या मान कर रहे हैं क्या मान कर रहे हैं अबो हम यही तो कह रहे हैं कि अगर कोई बलातकार करता है छोटे बच्चों के साथ बलातकार करता है तो उसे 6 महीने के अंगर 80 की सफा दो आठ महीने की बच्ची अगले 16 साल तक अलग अलग जगाओं पे जाके रेट कराएगी हाँ मेरे साथ रेट हुआ था क्या ये ठीक है प्रधान मंत्री जी कल अनुशन पे बैठे एक दिन का अंशन था लोग तंत्र को बचानी के लिए पर लोग तंत्र कैसे बचेगा अगर बच्चीों को नहीं बचा पाएगे अगर महिलाओं को नहीं बचा पाएगे पूरी सरकार चुक रहे बच्चीों के साथ बलातकार हो रहा है इतनी बुरी तरीके से बलागतार हो रहे हैं, फिर भी सब चुप हैं, तो कब तक चुप रहेंगे, तब तक मुठ दर्शक बनके रहे रहेंगे मैं महीला आयोग, पिछले धाई सालों से ये मांग कर रहे हैं, कि हर हाल में छोटे बच्चों के बलागतारियों को छे महीने में पासी दो यहां बैठी इतनी महीला यह हैं, पुरुष हैं, आप में से सारे लोग, बहुत सारे लोग इतने समय से हमारे साथ लगने हैं शनिवार को भी नहीं नायों काम करता है, इतवार को भी करते हैं, दिन में भी करते हैं, रात में भी करते हैं पर क्या हमारा यही काम रही है कि रेप होते रहें और बच्चियों का खून हम बैठ के साथ करते रहें क्या मारा यही काम रहे हैं कि जो बच्चियों को बर्बाद कर दिया जाता है जो पूरी की पूरे परिवार उजाड़ दिये जाते हैं उनका रेप जो सिस्टम कड़ा रहता है उसको हम देखते रहें मैं ऐसा नहीं मानती सारे पांच लाग पत्र प्रधान मंत्री जी को और एक मेना पहले ही दिये थे मांग लेकर कुछ नहीं हुआ सब कुछ ट्राइ करके देख लिया कुछ नहीं हुआ लेकिन मूप दर्शक अब नहीं बने रहेंगे अब तो जी लड़ेंगे और अंतिम गम तक लड़ेंगे मैं आज से अनिश्चित कालीन अंशन पे हूँ कुछ नग पूछ रहें इससे क्या होगा गांधी जी ने अंग्रेजों को भगा दिया था गांधी जी ने अंशन करके उनके पवित्र अंशन से अंग्रेज इस देश से भाग गए थे भगत सी में अंशन करा था जेल में और अंग्रेजों को पीछे हटना परा था हमारे देश को अंशन ने ही आजाद कराया है अंग्रेजों से तो मुझे लगता है कि ये जो नहिलाओ का अंशन होगा जो मेरा आमरल अंशन होगा मैं मानती हूँ कि मेरी इस तपस्या को कौई जायर नहीं होने देगा मैं प्रधान मंत्री जी से आपील करती हूँ मैं भी उनकी बेटी के समाढ़ है बेटी ही उनकी क्या उमरा ये लेकिन मैं अब आमर अरंशन पे बैची हूँ, उनसे अपील करती हूँ कि मेरी इस तपस्ट्या को जायर ना हमें दे, देश को इस सिस्टम दे, सामने से लीड करें और हमारे को इस तमस्ट्या से लिदान दिवाएं छे महीने के अंदर अंदर छोटे बच्चों के साथ बलागतार होता है, तो फासी की सजा कैसे निवेटी आज सुबह सुबह सुना कि केंजर सरकार की महिला और विकास मंतरी ने कहा है कि अब हम 500 कानून में बदलाग करेंगे, फासी की सजा उसमें हम एड़ करेंगे में भुबा मुफ्ती जी जो जमू और कश्मीर की मुखे मंतरी हैं, उन्हा ने भी यही कहा है, मद्य प्रदेश में कानून आ गया है, इस तरीके का, हर्याना में आ गया है, दिल्ली की विदान सभा में पास हुआ है, और राजिस्थान में आ गया है, सब जगा पे कानून क बहुत अच्छी बात है, इन सारी बातों का हम स्वागत करते हैं, पर ये कानून सिर्फ एक कादस का टुकड़ा है, अगर इस कादस के टुकड़े को हमने सशक्त रूप से उसको इंप्लिमेंट नहीं करा, उसको लागुर नहीं करवाया, तो कोई फाइदा नहीं होता, वो ये कह देती हैं कि जी हम कानून ला रहे हैं, डेक्स पेनल्टी दे रहे हैं, हम सासी की सदा दे रहे हैं, कानून ला रहे हैं, अरे दोगे कैसे, दिल्ली की ही अगर बात बताओं, तो दस साल से दिल्ली पुलिस, च्छासाथ हजार पुलिस करनी की मांग कर रही हैं के इ जनता की सुरक्षा क्या खाख करेंगे? पूरी दिल्भी पुलिस इस वक वी आईपी ड्यूटी कर रहे हैं, जनता की ड्यूटी नहीं कर रहे हैं, मेरे पास भी आथ है, कहा था कि मेरी जान को खकरा है, आप सुरक्षा लेलो, तो मैंने उनसे हाथ जुड़के यही बोला, कि जिस दिन 66,000 पुलिस करनी आपके पास आगे ना, उस दिन सोचूँगी सुरक्षा की बात. कैसे मैं सुरक्षा ले लूँ, जितनी महिलाएं बैठी ली हैं, जब सरक से बाहर निकलती हैं, गली में चलती हैं, कहीं पे भी चलती हैं, तो इलाके और अड़े हैं, जहां छेडी जाती हैं, हर महिला छेडी जा रही हैं, मेरे साथ भी सुरक्षा देगा, जिससे मुझे पकाई ना चलेगी, लड़कियों का दर्द क्या होता है, जब सुरक्षा नहीं होती जब रात में निकलती हूं दिन में निकलती हूं बस में जाती हूं मेटर ने जाती हूं तो मुझे भी तो दर्द महसूस होता है ना तो यह दर्द मुझे महसूस होने दो हमें सुरक्षा नहीं चाहिए हमें दिल्ली की जनता के लिए देश की पूर सब्सक्राइब बना दिये कि भई पुलिस की डिजिकली तरण करेंगे आज तक सौफ्ट्वेर नी बना सीसी की भी कैमरे नी लगे पुलिस स्टेशन में तो ऐसा सिस्टम बनाई जि पुलिस की जवाब दे ही जनता के पतीग हो साथ ही हमें एक ऐसा सिस्टम बनाना पड़ेगा कि जो पास्ट्राक कोर्ट्स हैं ये देश में बढ़ाए जाए जब तक ये तीन चीज़े नहीं होती ही कोई भी कानून सिर्फ और सिर्फ जुम्ला है और किसी कानून के उपर अब मैं अपना अंशन तोड़ने वालों में से पुलिस की जवाब दे ही तै करो पुलिस के रिसोर्स बढ़ाओ और फास्ट्राक कोर्ट सेटप करो जब आप ये करोगे अब तब ही ये अंशन तोड़ेगा आप लोगों से मैं बता नहीं सकती कि मैं कितना मेरा मनोबल बढ़ा है मैं तो आज यहां पर ये सोच के आईती कि मैं अकेमी बैठूंगी मुझे लग रहा था कि मैं बस अखेगी है मुझे लग रहा था कल तो बात हुई है आज कौन आता है गा लेकिन जितनी भारी तादाप में यहाँ पर महिलाएं आगे मुझे रखता है कि अब उच्चता में हिलेंगी यह अंशन मैं कर रही है मेरे लिए बहुत बड़ी कपस्या की बात है इस तपस्या में आप लोगों का सहयोग चाहिए अगर आप साथ देंगे तो इस पूरे ब्रह्मार्ण में ऐसी शक्ती नहीं है जो मुझे को जुका दें लेकिन अगर आप साथ नहीं देंगे तो मैं कम्रोड पर जाओगी इस देश के सारे लोगों से हाथ जोड़ के अपील करती है आप साथ आईए जहां है या तो वहाँ पे ही कोई कारे करम कीजिए शांती पूर्ण प्रदर्शन कीजिए या दिली आईए हमारे साथ आईए हमारा सहयोग कीजिए ज्यादा अब मैं बोल नहीं पाऊंगी और इसके बाद तो मैं आगे बहुत कम बोलूँगी लेकिन मैं आप सब का बहुत शुक्र गुजार हूँ और जब तक ये लड़ाई मैं लड़ रही हूँ आप से मेरी रिक्वेस्ट है सबके घर हैं, सबके बच्चे हैं आपको ये कोशिश करनी है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों में मेसेच आए और ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे बीच में आएं और मैं यहीं पे हूँ अपना काम भी करने की कोशिश करती रहूँगी लेकिन अब मेरा एक ही काम है अब मैं चाहती हूँ कि वेट के उपर जो चुप्ती है जो सरकार में ठान रखी है और जो लोगों में ठान रखी है ये टूते देश में बहुत बड़ा पाप हुआ है अगर इन पापों के उपर हम चुप रहे गए अगर हमने प्रात्मा नहीं करी तो मुझे लगता है कि हमारे देश का कोई भविश्य नहीं है वो जो आठ साल की बच्ची है उस सबको हाई लगेगी तो उस हाई से बचने के लिए उसमें उसकी बच्ची की चीखों से प्रेणना लेकर हम सबको लड़ना पड़ेगा हम सबको तपस्या करनी पड़ेगी मैं तपस्या करनी हूँ मेरी तपस्या शुरू होती है आज मिदी देशवाल आई इनका एक भजन है जिससे मैं अपना अन्शन शुरू करना चाहती थी और मैं चाहती हूँ कि सारे धर्म के लोड यहाँ पे आएं, हम सर्व धर्म प्रात्नाएं करें, हम एक साथ मिलकर, सरकार को लईकारें तो सही, पर इस भगवान से, अल्ला से, वाहे गुरू से, जीजस प्राइस से, हम सब प्रात्ना करते हैं, आप जहां भी हैं, जो भी हैं, हमारी मदद के लिए आएं